हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका माइक्रोवेव के नुकसान ये तो हम सभी जानते हैं कि माइक्रोवेव ओवन किचन में रखा जाने वाला भोजन पकाने वा गरम करने वाला एक आधुनिक उपकरण है microwave oven में समान ताप पर खाना बहुत ही जल्दी गरम हो जाता है हमारे भारत तेश में अधिकतर पके हुए भोजन को गरम करने का चलन है microwave में खाना जल्दी बनता है तथा हमारा समय भी बचता है लेकिन microwave में cooking करना खाना गरम करना स्वास्थे की दिश्टी से बिल्कुल सही नहीं है microwave में जब भोजन पकाया जाता है तो oven से कुछ waves निकलती हैं जिसे electromagnetic radiation कहा जाता है जो कि हमारे स्वास्थे के लिए बहुत ही हानिकारक है जब भी microwave में भोजन गरम किया जाता है या पकाया जाता है तो भोजन के पोशक तत्व नश्ट हो जाते हैं और इस तरह के भोजन से शरीर को कोई भी पोश्टिक तत्व नहीं मिल पाता जिस समय भोजन माइक्रोवेव में गरम किया जाता है उसी समय भोजन के अनू अंदर ही तूट जाते हैं और अनू तूटते ही पौश्टिक तत्व भी तूट कर नश्ट हो जाते हैं इस प्रकार माइक्रोवेव में बना भोजन पौश्टिक तत्व नहीं बलकी विशैला भोजन है इस प्रकार का भोजन जिसमें कोई भी पौश्टिकता ही नहीं ऐसे भोजन करने से क्या लाब माइक्रो वेव के प्लास्टिक के बर्तनों में भोजन रखने पर कई प्रकार के हानिकारक जहरीले पदार्थ पैदा होते हैं जो स्वास्ते के लिए बहुत हानिकारक है एक स्टडी के अनुसार माइक्रोवेव में पका भोजन का सेवन करते रहने से शरीर में रेड ब्लड सेल कम हो जाते हैं और वाइट ब्लड सेल बढ़ जाते हैं जिससे स्वास्ते सम्मंदी कई खत्रे पैदा हो सकते हैं माइक्रोवेव में पैदा होने वाले रेडियेशन हिर्दय की गति को अधिक प्रभावित करता है इसके अलावा भोजन कई प्रकार के रोग हमें दे सकता है पाश्टिक तत्व नष्ट होने पर यह भोजन हमारी इम्मुनिटी को समाप्त करता है कोई भी रोग कभी भी खराब हो जाता है, कमजोरी आती है, तिथा तोचा में जुरियां और बढ़ापा जल्दी आता है, पेट और आंतों में चैंसर तत्वों के अधिक्ता हो जाती है, शरीर में विटामिन, मिरणीर्स, प्रोटीन वा अन्यà पोशक तत्वों की कमी से जल्दी-जल्दी रोग रखता है यदि आप अपना तथा अपनों का स्वास्थ्य चाहते हैं तो माइक्रोवेव ओवन में बने भोजन से दूर रहें धन्यवाद दोस्तों